आज के वीडियो में हम लोग अलंकार पढ़ेंगे। अलंकार मुख्यतः तीन प्रकार का होता है, शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार। तो उभयालंकार हम लोग दूसरे वीडियो में पढ़ेंगे। फिलहाल आज के वीडियो में दो अलंकार हम लोग पढ़ने वाले हैं, ये शब्दालंकार और अर्थालंकार। ये सारा चीज़ आपको जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि एकेडमी लेवल पे या कहीं भी किसी तरह के एग्जाम आता है तो इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं। करना क्या रहता है कि जित ये उदाहरण दिया रहता है, इसमें पहचानना है कि ये कौन सा अलंकार है। तो आपके सामने मैं यहाँ पर 28 एग्जाम्पल लाया हूँ जिसको आपको पढ़ना है और पहचानना है कि कौन सा अलंकार है। लेकिन इससे पहले एक एक अलंकार के बारे में हम बताएंगे और उसको समझाएंगे, पहचान और उसका कुछ ट्रिक है तो ट्रिक भी बताऊंगा। तो देखिए, सबसे पहले शब्दालंकार। शब्दालंकार आपका तीन, तीन प्रकार का होता है और अर्थालंकार यहाँ पर मैं अभी ट्वेल्व लिखा हूँ, बारह, वैसे बीस से ज़्यादा होता है, तेईस वगैरह लगभग होता है। तो उसको हम क-, किसी और वीडियो में पढ़ेंगे हम लोग। फिलहाल अभी अर्थालंकार बारह और शब्दालंकार तीन, ये कुल मिला के पंद्रह अलंकार आज पढ़ेंगे और प्रैक्टिस भी करना है। दूसरी बात, ये जो अलंकार है इसका मतलब समझना पहले। अलंकार क्या होता है ना, काव्य की शोभा बढ़ाने के लिए इसका प्रयोग होता है, है ना। डायरेक्ट ये किसी चीज़ का प्रयोग नहीं है जी। अलंकार का मतलब है तुलना में किसी के जगह किसी शब्द का प्रयोग होता है। ये पूरी तरह से कह सकते हैं कि काल्पनिक होता है। तो ये इसी की वजह से काव्य की शोभा बढ़ती है, है ना। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं, बिन पग चले सुने बिन काना। आप देखेंगे शब्द का बिना पैर का कोई चलता नहीं है और बिना कान का सुनता नहीं है। ये है किसी भी काव्य को जब हम समझाते हैं या कहीं बोल रहे हैं या कोई भी स्पीच दे रहे हैं, कुछ भी बोल रहे हैं, अगर उस सब चीज़ों का यूज करते हैं ना तो उसकी शोभा बढ़ती है। जैसे मनुष्य को, मनुष्य की शोभा बढ़ाने के लिए आभूषण जरूरी है, वैसे ही किसी भी काव्य की शोभा बढ़ाने के लिए अलंकार जरूरी है। ठीक है, ये मोटा-मोटा तरीका था बताने का। अब देखिए शब्दालंकार के बारे में एक एक पढ़ेंगे। तीन है यहाँ पे। अनुप्रास अलंकार, जब किसी वर्ण की बार बार आवृत्ति होती है, है ना, पुनरावृत्ति, जैसे बार बार कोई एक वर्ण और माने अक्षर, अक्षर जो होते हैं ना वो रिपीट करते हो, रिपीट करते हो तो वहां पर क्या होगा, अनुप्रास, अनुप्रास अलंकार। वर्ण माने अक्षर, जैसे देखिए रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम, तो र र र देख रहे हैं, ये जो र ये सब रिपीट कर रहा है, एक अक्षर रिपीट हो रहा है न कि शब्द। तो इसमें जब अक्षर रिपीट हो, वर्ण रिपीट हो, शब्द रिपीट नहीं हो, ये ध्यान रखना है। वर्ण रिपीट होता है तो वह होता है अनुप्रास अलंकार, ठीक है। अब हम देखेंगे यमक अलंकार। यमक अलंकार में शब्द रिपीट होता है, इसमें अक्षर रिपीट होता है, इसमें शब्द रिपीट होता है। और जब शब्द रिपीट होगा तो आपको पता है एक ही शब्द ना कई बार आएगा। जैसे कनक कनक तो स्वगुनी मादकता अधिकाय या पाए बौराय या खाए बौराय, ये जो है इसमें कनक कनक है, ये कनक कनक दो बार आया है, तो यहाँ पर रिपीट किसका हो रहा है? शब्द का। यहाँ रिपीट किसका हुआ? अक्षर का। तो जब शब्द का रिपीट होता है और रिपीट होता है उसके साथ साथ उसका अर्थ अलग अलग होता है, उसका अर्थ अलग अलग होता है, तो इसका ध्यान रखना है। जब अल, शब्द कई बार आए और उसका अर्थ भी अलग अलग हो तो वहाँ पर होता है यमक अलंकार। जैसे मैं उदाहरण बता दिया, कनक कनक तो सैगुनी मादकता अधिकार या पाए बोरा या खाए बोरा। कनक माने सोना और एक कनक माने धतूरा होता है। तो शब्द दो हैं, मतलब एक ही शब्द है कनक कनक, दो बार आए हैं, लेकिन दोनों का अर्थ अलग अलग भी है, ये ध्यान रखना है। तो वहां पे क्या होगा? यमक अलंकार होगा। ये ध्यान हो गया, समझ में आया। अब हम श्लेष अलंकार की बात करेंगे। श्लेष अलंकार का मतलब होता है चिपका हुआ। जब एक ही शब्द में कई अर्थ हों, शब्द एक ही होगा तो उसमें कई अर्थ हों। जैसे रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सुन, पानी गए न उबरे मोती मानुष चुन। तो पानी जो शब्द है ना, इसका कई अर्थ है। मोती के लिए पानी शब्द का अर्थ उसकी चमक से है, मानुष के लिए यानी मनुष्य के लिए पानी शब्द का अर्थ उसकी इज्जत से है, और चून के लिए पानी शब्द का अर्थ पानी ही है। जैसे मोती में अगर चमक नहीं है तो किसी काम का नहीं है, मनुष्य में अगर उसकी इज्जत नहीं है वो भी किसी काम का नहीं है, और चूना में अगर पानी नहीं है तो चूना भी किसी काम का नहीं है। तो इस तरह देखेंगे पानी का कितना अर्थ है, तीन अर्थ यहाँ पर है। तो पानी शब्द में तीन अर्थ चिपके हुए हैं। तो जहाँ चिपका हुआ मामला आता है, जहाँ चिपका हुआ बात आती है, वो होता है हमारा श्लेष अलंकार। इसलिए मैंने लिखा हुआ यहाँ पे ट्रिक के तौर पे चिपका हुआ। तो आपको ऐसे ही आपको इस सभी उदाहरण भी देखने हैं और आपको बताने होंगे कि कौन से अलंकार है। तो पहली चीज परिभाषा भी ध्यान रखना है और उदाहरण भी। देखिए यहाँ पर लिखा हूं, जब एक ही शब्द भिन्न भिन्न अर्थ में। हाँ, एक बात हम बताना चाहेंगे, अक्सर कंफ्यूजन हो जाता है बच्चों को कि कनक कनक में भी दो शब्द आया, एक ही शब्द दो बार आया, यहाँ पानी तीन बार आया है, तो अक्सर सोचते हैं कि यमक अलंकार होगा। नहीं, ये श्लेष इसलिए होगा क्योंकि इस पानी का, इसी पानी में चिपका है तीनों, यह पानी, यह पानी, यह पानी, तीनों पानी एक ही है। लेकिन कनक कनक वाले में एक कनक धतूरा है और एक कनक सोना है, उसका दोनों का अलग अलग अर्थ है। तो धतूरे को भी कनक कहेंगे, और सोने को भी कनक कहेंगे, लेकिन यहाँ इज्जत को भी पानी कहते हैं। मन और किसकी इज्जत? मोती की जो चमक है उसको पानी कहते हैं। और मनुष्य का जो इज्जत है उसका पानी कहते हैं, और चूने को उसको पानी। तो थोड़ा ये है कि एक ही शब्द में कई अर्थ चिपके हों तो वो श्लेष होगा, और एक ही शब्द कई बार आए तो अर्थ अलग अलग होगा तो यमक होगा। ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब आ जाइए अर्थालंकार में, ठीक है। अर्थालंकार में उपमा दिया हुआ है ना, उपमा। पहले उपमा, उपमा में सिंबल क्या है? सा और सी। उपमा ने होता है करीब होना, यानी किसी के कोई चीज करीब हो, करीब हो, पास हो, तुलना में पास हो तो उसको उपमा कहते हैं। देखिएगा, जहां एक वस्तु या प्राणी की तुलना अत्यंत समानता के कारण दूसरी वस्तु या प्राणी के साथ की जाती है। पूरा मैं लिखा नहीं लेकिन बोल रहा हूं। जब एक वस्तु या प्राणी की तुलना अत्यंत समानता के कारण दूसरे वस्तु या प्राणी से की जाती है तो उसे हम उपमा अलंकार कहते हैं, ठीक है। इसमें सा और सी उसकी पहचान है, वो ट्रिक मान लीजिए। अब सा और सी आना चाहिए। अब इसमें आप देख सकते हैं, गिर सा ऊंचा हो जिसका मन, है ना, गिर सा ऊंचा, गिर माने पर्वत होता है, पर्वत की तरह ऊंचा हो जिसका मन, मन माने जो मन होता है, जो विचार होता है, उसका विचार इतना ऊंचा हो कि वो कैसा हो, पहाड़ जैसा हो, मजबूत हो, दृढ़ हो, संकल्पी हो, दृढ़ संकल्पी हो। तो ये हो गया जिसका मन गिर सा ऊंचा हो। तो ये सा आया ना, जब सा आया तो निश्चित है वो उपमा अलंकार होगा। अब यहां देखिए क्या लिखा है, हाय फूल सी कोमल बच्ची। तो यहां सी आया ना, तो ये सी जो है ना वो भी उपमा को ही प्रदर्शित करेगा। तो हाय फूल सी कोमल बच्ची, ये उपमा है, ठीक है। अब रहा बात, ये देखिए फूल सी कोमल बच्ची, यहां देखिएगा बात समझिएगा, एक वस्तु या प्राणी की तुलना अत्यंत समानता कर दूसरी वस्तु या प्राणी के साथ की जाती है। जैसे फूल सी कोमल, यानी जो बच्ची है ना वो फूल सी कोमल है, यानी फूल से तुलना की गई है कि बच्ची की जो कोमलता है वो फूल की तरह है। तो बहुत अत्यंत निकटता का संबंध होता है, वही उपमा होता है, ठीक है। अब आते हैं रूपक में। रूपक में देखेंगे, रूपक में देखिए रूप, रूप का मतलब समझते ही हैं। जब उपमेय और उपमान में अंतर दिखाई न दे तो हम उसे रूपक कहते हैं, एक जैसा हो जाना। अब उपमेय और उपमान क्या है? उपमेय होता है जो वास्तविक नहीं है, उपमान जो होता है वो जो वास्तविक है। मान लीजिए कोई चीज है तो है, तो उपमान हो गया, लेकिन उसी के कल्पना में कुछ मान रखे हैं, उसी की तरह कुछ मान रखे हैं, तो वो उपमेय हो गया। अक्सर बच्चों को समझ नहीं आता है कि उपमान उपमेय का अर्थ क्या होता है। मैं यहाँ लिख दिया हूँ, उपमान का अर्थ होता है वास्तविक या प्रस्तुत, यानी जो प्रस्तुत है और उपमेय का अर्थ होता है अवास्तविक, अर्थात अप्रस्तुत, जो प्रस्तुत नहीं है, है ना। तो एक चीज ध्यान रखना है। अब देखिए रूपक जो शब्द है ना, उसका मतलब क्या हुआ, जब उपमेय उपमान में अंतर ही ना दिखाई दे। अब देखिए मैं आपको यहां बता देता हूं, यहां देखिए उदाहरण देखिए, उदित उदयगिरी मंच पर रघुबर बाल पतंग, है ना। अब देखिए एक चीज और बताऊंगा कि रूपक का संबंध योजक चिन्ह से, अर्थात योजक चिन्ह अगर आ गया तो निश्चित है वो रूपक होगा। आप देखिए उदित उदयगिरी मंच पर रघुबर बाल पतंग, उदयगिरी मंच के बीच में योजक चिन्ह है और बाल पतंग के बीच में भी योजक चिन्ह है, तो ऐसी स्थिति में जहां भी योजक चिन्ह आएगा आप मान लीजिएगा कि वह रूपक ही होगा। ये आपको ध्यान रखना है, वह रूपक ही होगा। यहां देखिए, सोहत ओढ़े पीतपट श्याम सलोने गात, मनहु नीलमणि शैल पर आत्म पर्यो प्रभात। आप इसमें देख रहे हैं कि कहीं भी योजक नहीं है, है ना। तो जब इसमें योजक नहीं होगा तो श्योर है कि वो रूपक नहीं होगा। इसी के ऊपर देखिए, सिर झुका तूने नियत की मान ली यह बात, स्वयं ही मुरझा गई तेरा हृदय जलजात। अब देखिए यहां पर योजक है, तो जो योजक है वो रूपक होगा। तो ये हम एग्जाम में उदाहरण दिए रहते हैं, हमको पहचानना रहता है कि कौन सा अलंकार है, ये बात ध्यान रखनी है। तो अगली बात देखिए ध्यान से, तीसरा उत्प्रेक्षा अलंकार। जब एक वस्तु में दूसरी वस्तु की संभावना की जाए, है ना, एक वस्तु में दूसरी वस्तु की संभावना की जाए, संभावना है मान लेते हैं, उसके लिए देखिए लक्षण में लिखा हूं, ठीक है। अगर किसी भी उदाहरण में मनु आया, जनु आया, मनु जनु जनहु जानो मानव मानव निश्चय इव ज्यों आदि शब्द में से कुछ भी आता है तो निश्चित है कि उत्प्रेक्षा होगा। और उत्प्रेक्षा के उदाहरण में जनहु मनहु कुछ भी आता है तो उत्प्रेक्षा ही होगा, ठीक है। यहां देख सकते हैं, उस वक्त मारे क्रोध के तन कांपने उनका लगा, मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा। अब यहां ध्यान दीजिएगा, यहां पर ध्यान दीजिएगा, मानो आया ना, मानो, मानो हवा के जोर से, मानो देखिए उसमें है, तो मानो से यहां पर मानो संबंध है, तो ये कौन सा होगा, उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। तो मानो से हम पहचान सकते हैं। अभी हम लोग सारे उदाहरण पर बात करने वाले हैं अच्छे से, अभी उदाहरण जो मतलब परिभाषा उससे संबंधित कुछ बातें कर लेते हैं। अब देखिए संदेह, संदेह अलंकार क्या होता है, निश्चय हो न वस्तु को सो संदेह कहा है। मतलब वस्तु का निश्चय नहीं हो पा रहा है कि वस्तु क्या है, कैसी है, कि धो यही धो यह की यह, यह की यह। कभी क्या होता है ना कि संदेह का मतलब हो गया कि जैसे एक उदाहरण है, यहां देख लीजिए, सारी बीच नारी है कि नारी भी सारी है, कि सारी ही नारी है कि नारी ही सारी है। तो इसमें क्या देख रहे हैं आप, ये लग रहा है ना कि सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है, कि सारी ही नारी है कि नारी ही सारी है। मतलब कंफ्यूजन है, पूरी तरह से कंफ्यूज है, कुछ क्लियर ही नहीं हो पा रहा है। तो जब कोई क्लियर ही नहीं, कुछ भी क्लियर नहीं हो पा रहा है, यानी निश्चित, निश्चय ना हो पाए, निश्चय ना हो पाए, तो वहां पर क्या होता है, संदेह अलंकार होता है। ये ध्यान रखना है। अब आते हैं हम लोग भ्रांतिमान। भ्रांतिमान, अब आप सोचेंगे कि संदेह और भ्रांतिमान दोनों एक पर्यायवाची हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। संदेह में बात को रिपीट की जाती है, जैसे सारी ही नारी है, नारी ही सारी है, सारी में नारी है, नारी में सारी है। तो ये चीज़ें कई बार तीन चार बार रिपीट कर रही हैं। लेकिन भ्रांतिमान में एक बार होगा। जैसे किसी लटके हुए सांप को तुलसीदास जब गए अपने ससुराल, तो खिड़की के रास्ते वो कमरे में जा रहे थे, घर में जा रहे थे। तो फिर हुआ क्या कि एक सांप लटका हुआ था, तो उन्होंने बरस बारिश हो रही थी, उन्होंने वो समझा कि ये रस्सी है और उसे रस्सी समझकर वो खिड़की खिड़की के रास्ते घर में उतर गए पकड़ के उसे। तो उन्होंने सांप को क्या माना, रस्सी माना। तो अब क्या हुआ, फिर रस्सी को उन्होंने सांप नहीं माना, सांप को उन्होंने रस्सी नहीं माना, ऐसा कंफ्यूजन नहीं है, सीधा माना उन्होंने, सांप को सिर्फ रस्सी माना। उसके बाद उनके दिमाग में ये नहीं आया कि ये रस्सी नहीं सांप है, सांप नहीं रस्सी है, सांप रस्सी नहीं सांप है, ऐसा तो नहीं ना। जब एक, एक तरफा हो जाए, एक तरफ से जाना हो, फिर बैक नहीं आना हो, तो वहां भ्रांतिमान होता है। जैसे रस्सी को हमने, सॉरी सांप को मैंने रस्सी माना है ना, बस क्लियर है। अब उसको बैक नहीं लगा रहे हैं, बट इसमें क्या हो रहा है, बैक लगा रहे हैं, वापस भी आ रहे हैं कि नारी ही सारी है, सारी है कि नारी है, ये तो ठीक है, कंफ्यूज वापस हो गए ना कि सारी है कि नारी है कि नारी है सारी है, फिर सारी में नारी है कि नारी में सारी है। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं दोहरा रहे हैं, आगे पीछे हो रहे हैं, ऐसे ऐसे हो रहे हैं। तो जब ऐसे से ऐसे होना, वो हो गया हमारा संदेह, ये भ्रांतिमान। अगर ऐसे ऐसे हो रहे हैं तो वो हो गया हमारा संदेह। तो ये चीज़ हमको ध्यान रखना है। तो कभी कंफ्यूज ना हो कि संदेह और भ्रांतिमान में क्या अंतर होता है, ये आपको ध्यान रखना है। देखिए अगली बात, अतिशयोक्ति अलंकार। अतिशयोक्ति माने बढ़ा चढ़ा के कोई बात कह देना, उसको अंग्रेजी में हाइपरबोल बोलते हैं। जैसे हाइपर, हाइपर माने बढ़ाना चढ़ाना, तो हाइपरबोल का मतलब हो गया अतिशयोक्ति। अतिशयोक्त होता है, देखिएगा हमेशा ध्यान रखिएगा, बच्चे अक्सर मिक्स कर, यहाँ आधा स लिखेंगे, हाफ वाला है ना, शॉर्ट स लिख देंगे, यहाँ पर फूल फूल रहेगा है ना, यही सही है, लेकिन लगता है कि ये गलत है, लेकिन यही सही है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अतिशयोक्ति होता है, तो अतिशयोक्ति में क्या होता है, बढ़ा चढ़ाकर बात को कहना, ठीक है। देखिए यहां उदाहरण देख लिए, बालों को खोलकर मत चला करो, नहीं तो सूरज रास्ता भूल जाएगा। अब ये बताइए, सूरज, ये कोई ऐसा हो सकता है कि कोई बाल अपना खोल ले, अब वो पूरा अंधेरा छा जाए? ऐसा नहीं हो सकता है। तो ये बढ़ा चढ़ा के बात कही जा रही है, इसलिए लगता है कि अतिशयोक्ति है, लगता नहीं ये है, है ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अतिशयोक्ति में बात को क्या होगा, बढ़ा चढ़ाकर कहा जाता है। देखिए यहां पर भी देख लीजिए, हनुमान के पूंछ में लगन न पाई आग, सगरी लंका जर गई, गए निशाचर भाग। पूरा लंका जल गया लेकिन उनके पूंछ में आग नहीं लग पाई। तो ये भी बढ़ा चढ़ा के बात कही गई है, ठीक है। तो अतिशयोक्ति में बात को बढ़ाना चढ़ाना रहता है भाई, ये ध्यान में आया। अब आते हैं असंगत। असंगत का मतलब है कि काम कहीं और हो, है ना, और रिजल्ट कहीं और आए। जैसे पेट के दर्द का दवा आप खाते हैं और सिर का दर्द ठीक हो, मान लीजिए सिर में भी दर्द है लेकिन आपने पेट की दवा ली है, पेट दर्द है, सिर ठीक हो गया। जैसे आप कहें पैर में चोट लगे, दर्द अंगुली में हो, है ना, या मेरे कहने मतलब समझ रहे हैं ना, मतलब ये कह रहा हूं कि काम कहीं और हो, रिजल्ट कहीं और आ रहा है, तो वहां पर क्या होगा, असंगत होगा। असंगत, संगत ना हो, संगत ना हो। तो यहां पर असंगत में ये आ जाता है कि देखिएगा, यहां उदाहरण देख लीजिएगा, हृदय घाव मेरे पीर रघुबीरे, है ना, मेरे मुझे चोट लगी हो, है ना, और पीर रघुबीरे और रघुबीर को दर्द हो रहा हो। तो यहाँ पर रामायण काल की बात है, जब लक्ष्मण को तीर लगता है तो श्री राम जी को तकलीफ होती है, उन्हें कष्ट होता है। तो बोलते क्या है लक्ष्मण की मुझे घाव लगा है, लेकिन भैया यानी श्री राम जी को कष्ट हो रहा है। बताइए घाव उसको लगे लगा है और चोट हमें, मतलब दर्द हमें होगा नहीं ना। तो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर असंगत हो गया। ये अलंकार है, काव्य की शोभा बढ़ाते हैं, काव्य की शोभा बढ़ाते हैं ना, इसलिए ये सीधे डायरेक्ट नहीं पाए जाएंगे कहीं भी। यही तो ये अलंकार, इसलिए ना अलंकार है, ये ध्यान रखिएगा। तो असंगत माने संगत ना हो। मानवीकरण का मतलब क्या है, मानव का रूप दिखा जाए किसी जड़ पदार्थ में। देखिए यहां पर लिखा हुआ, जब जड़ पदार्थ हो और प्रकृति के अंगों आदि पर मानवीय क्रियाओं का, है ना, मानवीय मानवीय क्रियाओं को देखने को मिलता है तो वो होता है हमारा मानवीकरण अलंकार। यहाँ देखिए उदाहरण है, फूल हंसे कलियां मुस्काएं। फूल हंसते हैं, नहीं हंसते हैं ना, कलियां मुस्काती हैं, नहीं मुस्काती हैं। तो एक फूल में आप क्या देख रहे हैं, मानव जैसा व्यवहार, जैसे मनुष्य हंसता है ना, उसी तरह से उसको संज्ञा दी जा रही है कि फूल भी हंस रहा है। तो ये मानवीकरण अलंकार हो गया। यानी किसी जड़ पदार्थ में जो मनुष्य का व्यवहार नहीं करता है, उसमें वो व्यवहार को मान लेना मानवीकरण कहलाता है, ठीक है। अब आ जाइए विभावना में, जहां कारण का न होने पर भी कार्य का होना पाया जाए, कारण ना रहे फिर भी काम हो जाए, जैसे बिना चले चल जाए। ऐसा है क्या कि आदमी चले नहीं फिर भी चल जाए? आप पैर बढ़ाएंगे तभी नहीं चलिएगा। लेकिन देखिए अलंकार में ये सब चीज़ें आती हैं, आप देख लीजिए यहाँ पे, बिनु पग चले सुने बिनु काना, बिना पैर के चलते हैं और बिना कान के सुनते हैं। तो ये हो गया हमारा कौन सा अलंकार? विभावना अलंकार, ठीक है। यानी कारण का पता नहीं, काम हो रहा है, है ना, ये होता है। दृष्टांत, दृष्टांत जो होता है, यहाँ देख लीजिए, उपमेय रूप में कही गई बात से मिलती जुलती बात उपमान रूप में हो, है ना, तो दृष्टांत अलंकार कहलाता है, है ना। ये ध्यान रखना है, दृष्टांत अलंकार। उपमेय रूप में कही गई बात से मिलती जुलती बात उपमान रूप में हो तो क्या होगा? दृष्टांत अलंकार होगा, ठीक है। अब यहाँ पर दृष्टांत अलंकार का उदाहरण देख लेते हैं। पापी मनुज भी आज मुख से राम राम निकालते, देखो भयंकर भेड़िए भी आंसू ढालते, है ना। अब देखिए, पापी मनुष्य भी आज भी मुख से राम नाम निकालते। अब ये जो पहला सेंटेंस है ना, ये आपको पता है, देखिए यहां देखिए उपमेय रूप में है। ये जो पहला सेंटेंस है ये उपमेय रूप में है, और जो दूसरा वाक्य सेंटेंस है वो उपमान रूप में है, यानी देखो भयंकर भेड़ी, यानी उपमान माने क्या? वास्तविकता है। उपमान माने वास्तविकता, अर्थात जो भेड़िए, भेड़िए की वास्तविकता, यानी भेड़ है, वो भेड़िया है, लेकिन राम नाम रट रहा। इसका क्या मतलब है? अंदर से वो भेड़िया है लेकिन बाहर से राम नाम रट रहा है। तो इसमें दो चीजें हैं, अंदर कुछ और बाहर कुछ और। तो आप ध्यान रखिएगा, वो दृष्टांत होगा। जो अंदर है वह, वह उपमान है, और जो बाहर है वो उपमेय है। अच्छा, जो अंदर है वास्तविक है, और जो रट लगा रहा राम नाम वो वास्तविक नहीं है, अवास्तविक है। तो ये ध्यान रखना है। तो ये कौन से अलंकार में आएगा? आपका दृष्टांत अलंकार में आएगा। अब देखिएगा लास्ट सेकेंड है, अन्योक्ति है। जहां किसी वस्तु या व्यक्ति को लक्ष्य बनाकर कही जाने वाली बात, है ना, किसी दूसरी वस्तु या व्यक्ति को समझाना, वस्तु को समझाना नहीं है, व्यक्ति को समझाना है। अर्थात जहां किसी वस्तु या व्यक्ति को लक्ष्य बनाकर किसी व्यक्ति को समझाने के लिए हम उदाहरण पेश करते हैं, वहाँ अन्योक्ति अलंकार होता है। यानी किसी वस्तु या व्यक्ति को लक्ष्य बनाना है और उसको, उसके सहारे उसको समझाना, अर्थात डायरेक्ट नहीं समझाना है। जैसे आप समझाने कई तरीके होते हैं ना, तो किसी को डायरेक्ट ना समझा के किसी का उदाहरण दे के हम समझाते हैं, तो वहां पर होता है अन्योक्ति अलंकार। ठीक है, जैसे यहां पर देख लीजिए, माली आवत देखकर कलियां करे पुकार, फूले फूले चुन लिए काल हमारी बार, है ना। आप यहां देख लीजिए कि कोई आदमी कह क्या रहा है, है ना, कह क्या रहा है, कोई कली है, कली फूलों की खिलने से पहले की स्थिति है, तो कलियों को कह रहा है कि देखो जितने फूल खिल गए हैं, जो माली आ रहा है चुन लेगा, बाकी तुम लोगों का नंबर कल है, तो इठलाओ मत, इठलाओ मत, फूलों के चुन जाने पर इठलाओ मत, तुम भी चुने जाओगे, आज नहीं तो कल। तो ये बात है, किसी को हम समझा रहे हैं तो फूलों को, फूलों को दिखाकर जिस तरह से ये खत्म हो रहे हैं ना, माली चुन ले रहा है ना, तुम्हारा भी नंबर आएगा। तो किसी के सहारे हम किसी चीज को समझा रहे हैं तो वहां पर होता है अन्योक्ति अलंकार। ठीक है, अब हम आ जाते हैं यहाँ पे अर्थांतरास, देखिएगा लिखा अर्थांतर न्यास अलंकार, है ना। ये क्या होता है, अंतर करके आता है। जैसे इसकी परिभाषा देखिए, किसी विशेष कथन का समान कथन से तथा समान कथन का विशेष कथन से जब संबंध होता है तो वहां अर्थांतर न्यास अलंकार होता है। जैसे बड़े न हुजे गुणन बिन, बिरद बड़ाई पाए, कह धतूरे सो कनक गहनो गढ़ो ना जाए। अब ध्यान से सुनिए, किसी विशेष कथन का समान कथन से और समान कथन का विशेष कथन से इस तरह की जब बातें आती हैं तो वहां पर अर्थांतर न्यास अलंकार होता है। यहां देखिए क्या उदाहरण से समझ में आ रहा, बड़े न हुजे गुणन, मतलब गुण के बिना कोई बड़ा नहीं हो सकता, है ना। तो बिरद बड़ाई पाए, उसको सम्मान नहीं मिलता बिना गुण का। कह धतूरे सो कनक, यानी कनक तो धतूरे को भी कहते हैं, गहनों गढ़ो न, लेकिन उसका गहना नहीं बनता है। आप ध्यान रखेंगे, इसमें यह बात है कि एक शब्द कनक है और दूसरा शब्द भी कनक है, इस कनक का संबंध दूसरे कनक से है, तो ये कनक धतूरे के लिए है और ये कनक सोने के लिए, तो धतूरा सामान्य हो गया ना, और जो ये कनक सोना ये विशेष हो गया, तो सामान्य का संबंध इस विशेष से है। अब इसको पलट लीजिए, अब इसको पलट देते हैं। अब इस कनक को हम सोना कहेंगे और इस कनक को धतूरा। अब इस विशेष का संबंध इस सामान्य से है, अर्थात किसी सामान्य का विशेष से या किसी विशेष का सामान्य से। तो इस तरह का जो आता है वो अर्थांतर न्यास अलंकार होता है, ये ध्यान के अंतर करके रहेगा, विशेष का सामान्य और सामान्य का विशेष, ये चीज ध्यान रखना है। तो ये कह रहा धतूरे सो कनक गहनो गड़ो न जाए, यानी धतूरे को भी कहते हैं कनक, लेकिन उससे गहना नहीं होता है, गहना नहीं बन सकता है। ये था पूरा परिभाषा। अब इसमें कुछ हम एग्जाम्पल दिए हैं, इसका आप अभ्यास कर सकते हैं, हम इसको समझा भी सकते हैं। हम लोग चलिए अब देख लेते हैं कौन से अलंकार में आता है। रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम, इसमें र र र र बार बार आ रहा है ना, तो ये हो गया अनुप्रास अलंकार। क्लियर हो गया ना, पहले ही बता चुका हूं। कूके लगी कोयल कदम्बन पर बैठी फिर, देखिए ये क क क कई बार आ रहा है, अक्षर बार बार आए तो अनुप्रास होता है, शब्द बार बार आए तो यमक होता है, ये ध्यान रखना है। अब आगे देखिए, चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही जलथल में, च च च, कई बार च अक्षर कई बार आया तो अनुप्रास हो गया। क्लियर है। माला फेर जग गया मिटा न मन का फेर, कर का मन का डारी दे मन का मन का फेर। देखिए अर्थ है, माला फेर जग गया, यानी माला फेरते हो, माला समझ रहे हैं, ये माला होता है ना, ये जो हरे कृष्णा वाले लिए रहते हैं और भी लोग लिए रहते हैं, वो जपते रहते हैं, इसे हाथ में इसे ऐसे करते रहते हैं। तो वो जो गोटियाँ होती हैं ना, एक एक को खिसकाते हैं, अगली गोटी आती जाती है, उसको बोलते हैं माला फेरना। तो क्या कि ऐसे माला फेरत फेरत तो जिंदगी जग चला गया, हुआ क्या, मन मन का फेर, मिटा ना मन का फेर, यानी उनके मन का फेर तो नहीं मिटा, उनके अंदर जो जाल जंजाल है वो नहीं मिटा, लेकिन माला फेर रहे हैं। कर का मन का डार दे, कर कर का मन का, कर माने हाथ होता है, हाथ, कर माने हाथ, तो हाथ में जो माला लिए ना उसे डार दें, यानी फेंक दें, हटा दें, मन का मन का फेर, और अंदर जो चल रहा है ना मन में उसको फेरें, वो अच्छा है। तो हाथ में लिए माला को डार देना है और मन में जो माला फेरनी वो फेरिए। तो ये बताइए, मन का का अर्थ यहाँ अलग है, इस मन का अलग अलग है, शब्द सेम है लेकिन अर्थ दोनों का अलग अलग है। ये जो मन का है, ये जो बावड़े लोग होते हैं ना, जैसे माला बाहर वाला फेर रहे हैं, वो मन का संबंध वहाँ से, तो उसको हटा दीजिए। और ये मन का अर्थ है जो प्रकृति है, जो नियम है, जो जिसको आप ईश्वर मानते हैं, उसका मन का है, है ना। तो यहाँ पर ईश्वर संबंधित है, यहाँ बायो नंबर के संबंधित है। तो ये दोनों शब्द एक हैं लेकिन अर्थ दोनों का अलग अलग है। तो शब्द दो बार आया है, अर्थ भी अलग अलग है, तो यमक होगा। देखिए दो लिखा हुआ है, ये यमक होगा, ठीक है। आइए, काली घटा घमंड घटा, काली घटा, घटा यहाँ भी घटा यहाँ भी, इस घटा माने बादल और इस घटा माने घट जाना, कम हो जाना। शब्द दो बार आया है, अर्थ अलग अलग है, तो यमक होगा।
अब देखिए पांचवा हो गया, छठवां देखिए, तीन बेर खाती थी वो, तीन बेर खाती है, अर्थात तीन बेर खाती थी, ये टाइम से मतलब, इस बेर माने समय, तीन बार खाती, सुबह दोपहर शाम जो भी टाइम होगा, तीन बेर खाती। और बेर माने एक फल होता है, उसको खाती है वो, तीन बार खाती तो क्या खाती, बेर खाती है, बेर माने फल होता है एक, देखे होंगे। तो तीन बेर खाती थी वह तीन बेर खाती है, तो बेर शब्द दो बार आया है, अर्थ अलग अलग है, तो ये होगा हमारा यमक। अब आगे देखते हैं आठवां, सीधी चलते राह जो रहते सदा निशंक, जो करते विप्लव उन्हें हरि का है आतंक, है ना। कारण सीधी चलते राह सदा रहते निशंक, मतलब जो सीधा चलता है ना वो, उसको क्या शंका है, उसको कोई डर नहीं है। जो करते विप्लव, विप्लव माने होता है ना उपद्रव, मान लीजिए उपद्रव होता ही मानना नहीं है, उन्हें हरि का है आतंक, उन्हें हरि का आतंक है। अर्थात समझिए हरि का कई अर्थ होता है, हरि माने बंदर भी होता है, हरि माने सांप भी होता है, हरि माने ये आपका मोर भी होता है, हरि माने मेढक भी होता है, हरि माने नेवला भी होता है, हरि माने भगवान भी होता है। हरि के बहुत पर्यायवाची होते हैं, है ना। तो ये जो हरि शब्द है ना, देखिए ये दो अर्थ यहाँ पर निकाल रहा है, ध्यान समझिए। हरि का यहाँ दो अर्थ हैं, एक हरि का अर्थ है ईश्वर से और एक हरि का अर्थ है बंदर से। यानी यहाँ जो उपद्रव करते हैं ना वो ईश्वर से डरते हैं, इसलिए वो उपद्रव कम करते हैं या नहीं करना चाहते। और एक हरि बंदर है जो उपद्रव करते ही हैं। तो इस हरि का एक शब्द है, अर्थ इसमें चिपका हुआ है, इसमें चिपकने का जो काम किया, दो अर्थ चिपके हुए हैं, तो चिपका हुआ है, तो चिपका हुआ है तो श्लेष है, समझ गए। अब आगे आ जाइए, अब आ जाते हैं हम नौ पे। रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून पानी गए न उबरे मोती मानुष चिन्ह, पहले बता चुका हूं। मोती माने किसका संबंध, पानी संबंध मोती का, मोती का चमक जो है वो पानी है, मनुष्य का जो इज्जत है वो पानी है, चूने का पानी तो पानी है, ये पहले बता चुका हूं। तो ये कौन सा होगा, एक ही शब्द में कई अर्थ चिपके हैं तो क्या होगा, श्लेष होगा, ये भी श्लेष में आएगा। गिर सा ऊंचा हो जिसका मन, अब देखिए गिर सा ऊंचा, पर्वत की तरह ऊंचा हो जिसका मन, वो क्या होगा, सा आया ना, तो साया देखिए उपमा है, सीधा शाया उपमा है। हाय फूल सी कोमल बच्ची, सी आया उपमा है, ये भी उपमा है, ठीक है। अब ग्यारह हो गया, बारह पे आइए। उदित उदयगिरी मंच पर रघुबर बाल पतंग, बीच में ये योजक चिन्ह आ रहा है, योजक आया तो रूपक होगा, योजक आया तो रूपक होगा। पंद्रह में आ जाइए। सोहत ओढ़े पीठ पर श्याम सलोने गात, मनहु नीलमणि शैल पर आतम प्रयो प्रभात, है ना। ये हम बारह पे थे, अब तेरह पढ़ना था, हम लोग पंद्रह पढ़ लिए, गलती हो गया तो इसको सुधार कर लेते हैं। सिर झुका तूने नियत की, मान ली यह बात, स्वयं ही मुरझा गई तेरा हृदय जल जात। अब ध्यान से सुनिए, यहाँ पर योजक आया तो रूपक होगा, है ना। सोहत ओढ़े पीठ पद मतलब पीठ माने पीला, पट माने कपड़ा, ओढ़ने माने धारण करना, सोहत माने अच्छा लगता, सुशोभित हो रहा है, श्याम माने कृष्ण के लिए कहा गया, सलोने माने दिखने में अच्छे लगना, गात मतलब ये कहा जा रहा है कि जो कृष्ण है जब वो पीला वस्त्र धारण करते हैं तो कैसे लगते हैं? मनहु नीलमणि शैल पर, मनहु नीलमणि शैल पर, समझ रहे हैं, यानी नीलमणि शैल पर, यानी पत्थर एक है, जानते हैं पहाड़, पत्थर, शैल माने पत्थर होता है, तो जो पत्थर है उस पे जैसे लग रहा है कि नीले रंग की मणि रख दी गई है, नीली मणि। जैसे आपको मालूम है कि कृष्ण का जो शरीर है वो श्यामला है, नीला है, उनका शरीर सांवला है, और जब पीला पहन लेते हैं तो उनका जो चेहरा है वो कैसा आता है, उसी पीला में नीला, तो लग रहा है पीला वाला जो वस्त्र है पहाड़ है, और जो चेहरा वो मणि है, नील मणि है, ऐसे बनाया गया। ऐसी बात यहाँ पर कही जा रही है कि सोहत ओढ़े पीठ पर श्याम सलोने गात मनहु, देखिए मनहु आया, जब मनहु आएगा जनहु आएगा, जानो मानो ये सब आता है तो उत्प्रेक्षा होता है, तो ये उत्प्रेक्षा अलंकार होगा, ठीक है। अच्छा, इसकी परिभाषा भी देखें, जब एक वस्तु दूसरी वस्तु की संभावना की जाए, मान ही लिया जाए उसको, मान लिया गया उनको कि पत्थर पर मणि रखी गई है, उनको भी इससे मान लिए कपड़े के पत्थर और शरीर को मणि, चेहरे को मणि, ठीक है, ये बात है। चलिए आगे देखेंगे, आपका तेरह हो गया, चौदह आ जाइए। अवधेश के बालक चार सदा, अवधेश के बालक चार सदा तुलसी मन मंदिर में बिहरे। तो अवधेश के बालक चार सदा मतलब ये रामायण काल की बात है कि जो चार दशरथ जी के पुत्र थे, राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न, वो तुलसीदास तुलसी मन मंदिर में बिहरे, यानी वो तुलसीदास एक कवि हुए हैं, आपको पता है, उनके दिमाग में, उनके मन में ये चार लोग हैं, पूरा जो अयोध्या था उनके दिमाग में। आपको पता होगा कि वो राम के बहुत बड़े भक्त हैं, श्री राम जी के बहुत बड़े भक्त हैं, तो उन चारों लोगों का चित्र उन्होंने बड़े मनोरम तरीके से किया है, जिसे हम आज रामचरितमानस के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा चौदह नंबर। अब पंद्रह पर आ जाइए, सोहत ओढ़े पीठ पर। अच्छा हाँ, ये तो बता ही दिए हूँ ये कौन सा अलंकार है, आपको मालूम होगा। सोहत ओढ़े पीठ पर मतलब श्याम सलोन गात मनहु आया तो क्या हो गया भाई, मनहु आ गया तो पीछा हो गया, यहाँ पर ये हो चुका है। अब आ, आगे आ जाते हैं हम लोग सोलह पे।
उस वक्त मारे क्रोध के तन कांपने उनका लगा, मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखेंगे तो मानो आया, देखिए यहाँ मानो आया है तो मानो आया तो क्या होगा, उत्प्रेक्षा होगा। तो मानो आता है तो उत्प्रेक्षा होता है। और इसका अर्थ भी थोड़ा समझा देता हूं मैं। मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा, तो इसका मतलब संबंध इस यहाँ से तन कांपने लगा से है। तो तन किनका कांपने लगा, ये महाभारत काल का है। जब महाभारत काल में वो जो गीता का उपदेश अर्जुन को मिलता है, तो अर्जुन का गीता के उपदेश के बाद जो उनके अंदर मतलब अपने शत्रुओं के प्रति क्रोध उत्पन्न होता है, उस क्रोध से उनका शरीर तमतमाने लगता है, कांपने लगता है। जैसे जैसे यहाँ तुलना कर दिया गया, जैसे हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगह, जैसे लगा हो कोई सो रहा सागर, हवा का झोंका लगा और वो जाग गया हो, ठीक उसी तरह से झोंका का संबंध किससे है, श्री कृष्ण के उपदेश से है, और सागर का संबंध कृष्ण से है, और जो सागर में हलचल हो रही है अर्जुन के शरीर के कंपन से है, है ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ये सारी बातें। अब हम ये चीज़ सोलह हो गया, सत्रह में आगे, सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है, कि सारी नारी है कि नारी ही सारी है। ये हो, ये भी महाभारत काल का ही है, जब वो हरामी, हरामी था ना कोई, है ना, कौन था वो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि जब सारी खींच रहा था तो कृष्ण ने इतना सारी इतना सारी भेजा, भेजा माने जाता रहा कि कंफ्यूजन होने लगा, असमंजस में सब लोग पड़ गए, क्या बात है, सारी बीच नारी है कि नारी भी सारी है कि सारी ही नारी है कि नारी ही सारी है, कंफ्यूज, पूरा टोटली कंफ्यूज। तो ऐसी स्थिति में जहां पर कंफ्यूजन उत्पन्न हो जाए वो संदेह अलंकार होता है, ठीक है। अब आ जाइए, अब सत्रह हो गया भाई, अठारह यहीं पर देख लेते हैं। बिल विचार कर नाग सुंड में घुसने लगा विषैला सांप, है ना, काली ईख समझ कर विषधर उठा लिया तत्काल। अब देखिए इसमें क्या है ना, आपको पकड़ना है, ध्यान से देखिएगा। बिल विचार कर नाग सुंड में, मतलब जो गजराज होता है ना हाथी, उसके सुंड में दो होल होता है, बिल होता है, आपको पता होगा। तो उसको सांप ने समझाओ कि वो बिल है, उसमें घुसने जा रहा था। तो जैसे घुसने जा रहा तो, तो हाथी ने क्या करा, हाथी ने देखा कि तो लग रहा काला गन्ना है, तो उसको तत्काल उठा लिया। इन दोनों को भ्रम हो गया। सांप ने सोचा कि वो बिल है और हाथी ने सोचा कि वो गन्ना है।
ठीक है, तो ये भ्रम हुआ ना, दोनों को भ्रम हुआ, इसलिए भ्रांतिमान है। और मैं आपको पहले बोल चुका हूं, संदेह और भ्रांतिमान में अंतर है। संदेह का मतलब रिपीट नहीं करेगा, सॉरी, संदेह का मतलब रिपीट करेगा और भ्रांतिमान का मतलब रिपीट नहीं करेगा। अब जैसे हाथी ने उस सांप को क्या माना, गन्ना। अब फिर ऐसा नहीं हाथी माना कि वो सांप है, फिर गन्ना है कि सांप है कि गन्ना है कि सांप है, ऐसे तो हाथी मान नहीं रहा है। उसने एक बार माना कि वो जो सांप है वो गन्ना है, बस। तो ऐसे केस में जब एक तरफा हो जाता है तो भ्रांतिमान होता है, और जब ऐसे में रिपीट होता है, उथल पुथल होता है, तो वो संदेह होता है। ये बात है। आगे देख लीजिए भाई, अठारह हो गया, उन्नीस में ओस बिंदु चुग रही हंसनी मोती उनको जान। ओस बिंदु मने जैसे वसुंधरा है ना, वसुंधरा मन पृथ्वी, रात में ओस गिर जाता है तो घासें होती हैं, घास के नोक पर, शिखर पर पानी की बूंदें जम जाती हैं। जब सूर्य सुबह निकलता है तो उसकी, उसका प्रकाश जब पड़ता है तो चमकता है मोती जैसा। तो हंसनी को लगता है ना कि मोती ही है, लेकिन मोती है नहीं, उसको समझकर क्या कर रही है, उसको चुग रही है। तो अब बताइए इसमें क्या होगा, बताइए। ऐसा नहीं ना कुछ ने कहा कि मोती है कि पानी है, कि मोती है कि पानी है, कंफ्यूजन नहीं है, सीधा मान लेती है कि जो पानी है वही मोती है। तो यहाँ पर क्या होगा हमारा, भ्रांतिमान होगा। लेकिन अगर रिपीट करता तो संदेह होता। ठीक है, आगे आ जाइए, उन्नीस हो गया हमारा, बीस पे आ जाइए। अब देखिए अगला है बीस, चांदी जैसा रंग है तेरा, सोने जैसे बाल, एक तू ही धनवान है बाकी सब कंगाल। इसका क्या मतलब है? किसी को संबोधित करके ये बोला जा रहा है कि तुम्हारा जो रूप है, रंग है, वो चांदी जैसा है। ये संभव है? नहीं ना। सोने जैसे बाल, बाल सोना जैसा नहीं हो सकता है। और एक तू ही धनवान है बाकी सब कंगाल, मतलब वो तो लय तुक की बात है। बाकी यही समझ लीजिए, चांदी जैसा रंग है तेरा, सोने जैसा बाल। कुल मिलाकर ये लग रहा है ऐसा हो सकता है, नहीं ना। तो जब नहीं हो सकता, ये बढ़ा चढ़ा के बात की जा रही कि चांदी जैसा तो मैं ये सॉरी सोने जैसा बाल है, चांदी जैसा शरीर है, तो वो कौन सा होगा? अतिशयोक्ति होगा। बढ़ा चढ़ा के बातें करने को अतिशयोक्ति कहते हैं, हाइपरबोल कहते हैं। अब आके आगे आ जाते हैं, इक्कीस देख लेते हैं। बालों को खोलकर मत चला करो, नहीं तो सूरज रास्ता भूल जाएगा। ये भी है ना, ये भी बढ़ा चढ़ा के बोल रहा है कि किसी बाल के खोलने से पूरा अंधेरा छा जाएगा और रास्ता भूल जाएगा सूरज, ऐसा नहीं है। ये भी हो गया हमारा अतिशयोक्ति। ठीक है, अब वैसे भी बोलते हैं ना, राधा इतना रोई इतना रोई नदियां बहने लगी, ऐसे संभव नहीं है ना, लेकिन अलंकार में हम इसका प्रयोग करते हैं, काव्य की शोभा उससे बढ़ती है। ठीक है, अब आगे आ जाते हैं हम लोग इक्कीस हो गया है, अब बाईस पे आ जाइए। हनुमान के पूछ में लगन न पाई आग, सगरी लंका जर गई, गए निशाचर भाग, सब निशाचर भाग गए, राक्षस सब भाग गए, पूरा लंका जर गई, लेकिन उनके पूंछ में आग नहीं लग पाई। तो ये भी अतिशयोक्ति में आएगा, है ना, कि पूरा एक राज्य जल गया, सब जल गया और पूंछ में आग ही नहीं लगी। तो यहाँ भी बढ़ा चढ़ा के बात की गई है, ठीक है, अतिशयोक्ति होगा। तेईस में आ जाइए। हृदय घाव मेरे पीर रघुबीरे, मुझे चोट लगा हो दर्द किसी और को हो, तो वो क्या हो गया, असंगत, असंगत में आ जाएगा। फूल हंसे कलियां मुस्काए, फूल हंसता और कली मुस्काती है, मानवीकरण में आएगा, पहले बताया मैंने। बिनु बिनु पग चले सुने बिनु काना, बिना कारण का काम होगा, विभावना है। उसके बाद आ जाइए यहां पर, पापी मनुज भी आज मुख से राम राम निकालते, देखो भयंकर भेड़िए भी आंसू ढालते, है ना। तो ये क्या होगा, दृष्टांत होगा। कैसे? दृष्टांत में क्या होता है ना कि जो जैसा है वैसा दिखना नहीं चाहता है, वो अंदर से कुछ और है और बाहर से कुछ और बन रहा है, तो वहां पर दृष्टांत होगा। जो अंदर से है वो उपमान है, और जो बाहर बना हुआ है उपमेय है। अर्थात जो अंदर से है वो वास्तविकता है, जो बाहर से बनने की कोशिश कर रहा है अवास्तविकता है। तो इसको हम किस में रखते हैं, दृष्टांत में। अब आगे आ जाइए, यहीं पर सत्ताईस देख लीजिए। माली आवत देखकर कलियां करे पुकार, फूले फूले चुन लिए काल हमारी बार। मतलब किसी के सहारे किसी को समझाना, डायरेक्ट उसे ना समझाना। तो ये मैं पहले भी चर्चा कर चुका हूँ कि जब किसी के सहारे किसी को समझाए, कलियों को किसके सहारे समझाया जा रहा, फूल के सहारे, तो फूल समझाने का माध्यम है। तो जहाँ किसी को समझाने के लिए किसी का माध्यम लिया जाता है वह अन्योक्ति अलंकार होता है। अब आते हैं अर्थांतर, ये जो है तो अभी मैं पढ़ाया हूँ, लेकिन उदाहरण से हम लोग पहचानेंगे ना। तो देखिए किसका उदाहरण है। बड़े न हूजे गुणन बिन वृद्ध बड़ाई पाए, कह धतूरे शोक न गहनो गढ़ न जाए, है ना। किसी सामान्य का विशेष से तुलना या विशेष का सामान्य से, इस तरह का अगर शब्द आता है तो होता है अर्थांतर न्यास अलंकार, ठीक है। तो ये अर्थांतर न्यास है। अब ऐसे में कैसे जान सकते हैं, देखिए कनक जो होता है ना धतूरे के लिए, है ना, अब वही उससे गहना नहीं बनता है। तो ये है कि है तो विशेष, लेकिन काम उसका सामान्य है। धतूरे को कनक कहते हैं, वो विशेष शब्द है, लेकिन विशेष शब्द है लेकिन काम क्या है, सामान्य है। और एक कनक सोने को भी कहते हैं, वो सामान्य शब्द है लेकिन उसका काम विशेष है। तो इस तरह से सामान्य का किसी विशेष कथन का सामान्य कथन से तथा सामान्य कथन का विशेष कथन से संबंध होता है तो उसको अर्थांतर न्यास अलंकार कहते हैं। ठीक है, तो ये था अलंकार से संबंधित। एक अलंकार और होता है उभयालंकार, वो तीसरा भाग है। तो ये आपका होता है एक, दो और एक और, उसको हम लोग अगले वीडियो में सीखेंगे। तब तक के लिए इतना, तो अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।